नमस्कार साथियों, सरकार ने एक संसद में कानून पारित कर दिया कि सड़क दुर्घटना जो भी होगी उस ड्राइवर को, यदि कोई उस ड्राइवर से किसी दूसरे आदमी को हानि होती है और ड्राइवर भाग जाता हो तो उसको 10 साल की सज़ा होगी, 7 लाख रुपया जुर्माना होगा। उसके चलते भारत के ट्रक ड्राइवरों ने हड़ताल कर दी। और ये कानून क्यों संसद में लाना पड़ा सरकार को? सरकार की एक चिंता थी कि सड़क दुर्घटनाएं बहुत हो रही थी, उनकी बात भी सही थी। भारत में साढ़े चार लाख के आसपास सड़क दुर्घटनाएं होती हैं, उसमें एक लाख, एक लाख तीस हज़ार, डेढ़ लाख तक मौतें होने लगी प्रति वर्ष। तो सरकार ने एक ऐसा कानून बनाया कि इससे लोगों को थोड़ी सी डर का भाव बना रहेगा, लोग गाड़ी सावधानी से चलाएंगे, यातायात के नियमों का पालन करेंगे। अब उसमें ये देखा गया कि जो 10 साल तक वो जेल चला जाएगा, 7 लाख रुपया ड्राइवरों का ये कहना है कि हम लोग दे नहीं सकते, उनकी सैलरी भी बहुत कम है, 10-15 हज़ार रुपये तक होती है। तो उन्होंने एक आंदोलन करके फिर वो सड़क जाम किया और सरकार ने फिर 72 घंटे के अंदर वो उनको आश्वासन दिया कि अभी लागू नहीं करते हैं, केवल ये स्थगित किया, कैंसिल नहीं किया अभी वो उन्होंने ये कानून वापस नहीं लिया है। तो हड़ताल फिर उन्होंने फिर वो ख़त्म कर दी। लेकिन हकीकत में होता क्या है, चिंता की बात है, सरकार की चिंता भी बराबर है। लोगों की मौतें बहुत ज़्यादा हो रही थी, सड़क दुर्घटनाएं अन्य देशों की तुलना में भारत में सड़क दुर्घटनाएं बहुत ज़्यादा होती हैं और यहाँ मृत्यु दर भी ज़्यादा है। तो उसके चलते सरकार ने ऐसा निर्णय लिया। और देखा जाता है कि <clears throat> ड्राइवरों की क्या समस्या थी उसमें, उनको ने ये समझाने की कोशिश किया कि जो यदि भाग जाता है एक्सीडेंट करके, उसके वो 10 साल की सज़ा होगी और 7 लाख का जुर्माना होगा। Hit and run case में उसके ऊपर कार्रवाई होगी। और जो यदि सामने से चला जाता है पुलिस के पास तो उसको 5 लाख का वो जुर्माना होगा। तो उसमें अलग-अलग प्रकार का दिया गया है कि क्या-क्या उसके साथ हो सकता है, विस्तार में फिर आने वाले समय में पता चलेगा। लेकिन ड्राइवरों को एक भय का वातावरण बन गया कि अब हम लोगों के साथ क्या होगा, इधर यदि एक्सीडेंट हुआ तो उनको सबसे पहले डर लगता है कि जनता उसको तुरंत ही मारने लगती है। कई जगह ऐसा भी हुआ है कि ड्राइवरों की हत्या हो गई, मॉब लिंचिंग हो गई, या तो उनको बहुत बुरी तरह मारा गया। तो ड्राइवर एक डर के मारे भागना कोशिश करते हैं और ड्राइवर जानबूझ के कोई भी एक्सीडेंट करना नहीं चाहता है। ड्राइवर तो रोज़ कोई भी हो गाड़ी चलाता हो, तो उसमें पूजा पाठ भी करता है, भगवान की मूर्ति लगाता है, अगरबत्ती करता है। वो चाहता है कि हमारी गाड़ी में एक स्क्रैच भी ना पड़े। दुर्घटना होती है, वो एक्सीडेंट कहलाता है। दुर्घटना कभी भी हो सकती है, किसी से भी हो सकती है। और वो दुर्घटना, हर जितनी भी दुर्घटना होती है सब अलग तरीके से होती है। कई जगह ऐसा भी होता है कि किसी लापरवाही से होती है, कोई ड्राइवर ने कोई नशा किया हुआ है, लापरवाही से गाड़ी चला रहा है, उसकी वजह से भी होता है। कई बार ऐसा होता है कि सामने वाला कोई ऐसा अचानक बीच में आ गया, कोई छोटी गाड़ी आ गई, स्कूटर, मोटरसाइकिल, कार। कभी-कभी ऐसा होता है कि उसको बचाने के चक्कर में भी गाड़ियां एक्सीडेंट कर जाती। दूसरा कारण है कि गाड़ियों का ओवरलोड होना। गाड़ियां इतनी ओवरलोड होती है, भाड़ा कम होता है तो वो डबल माल भरकर जाते हैं, उसके चलते भी वो एक्सीडेंट होने का चांस ज़्यादा होता है। तीसरा कारण, कई जगह रास्ते ख़राब होते हैं, रोड पे गड्ढे होते हैं, कई जगह ऐसा मोड़ होता है, गाड़ी की यदि गति उसके सीमा से ज़्यादा है तो एक्सीडेंट होने की संभावना बढ़ जाती है। रोड का भी उसमें कारण है, कई जगह गड्ढे होते हैं, कभी-कभी अचानक डिवाइडर के बीच में से हाईवे पर गाय आ जाती है, कुत्ता आ जाता है, कोई जानवर आ जाए, तो उसके चलते भी उसको बचाने के चक्कर में वो अचानक वो ब्रेक मारे या कुछ भी करे या साइड में दबाए, तो उसके चलते अगल बगल की गाड़ियां भी एक्सीडेंट कर जाती। यदि अचानक कोई गाड़ी बीच में ब्रेकडाउन हो गई, ख़राब हो गई रोड के बीच में, पीछे से कोई गाड़ी स्पीड में चली आ रही, उसको पता नहीं चला कि गाड़ी खड़ी है कि चल रही है, तो वो भी किसी न किसी मानव भूल के चलते एक्सीडेंट हो जाता है। तो एक्सीडेंट, हर एक्सीडेंट एक अलग ही होता है, कोई एक्सीडेंट एक जैसा नहीं होता है। जितने भी एक्सीडेंट होंगे, कहीं पर भी होंगे, तो सबका कारण अलग-अलग ही होगा, कोई ना कोई कारण। कभी-कभी आपस में एक दूसरे की भूल भी होती है, दूसरे की भूल के चलते भी एक्सीडेंट हो सकता है। तो कई कारण होने के कारण एक्सीडेंट होते हैं। और कई बार ये भी देखा जाता है कि जो यातायात के नियम है वो गाड़ी चालक पूरी तरह से पालन नहीं करते। कभी-कभी वो रॉन्ग साइड में चले जाते हैं। कभी-कभी वो ऐसा होता है कि हाईवे पर उसको पता है कि मेरे को पीछे एक किलोमीटर जाना पड़ेगा, तो एक किलोमीटर रॉन्ग में चला जाता है और अपनी लेन पर नहीं जाता है, फिर वो रोड क्रॉस कर लेता है। और उसको पता है कि यदि हम सीधे जाएंगे अपने रोड पे, यदि यू टर्न जब आता है आगे जो सरकार के द्वारा बनाया गया है, तो वो पाँच किलोमीटर है, दस किलोमीटर है, तो वो अपना डीजल पेट्रोल बचाने के लिए रॉन्ग साइड में एक आध किलोमीटर चला जाता है। तो वो भी एक बहुत बड़ा कारण है। यातायात का जो भी नियम तोड़ता है उसी के हिसाब से एक्सीडेंट होने का ज़्यादा से ज़्यादा चांस होता है।
अब सरकार ने जो नियम बनाया तो उन्होंने ये केवल <clears throat> संसद में पास कर दिया, न विपक्ष के साथ चर्चा किया, न ट्रांसपोर्ट के एसोसिएशन हो या ड्राइवर के हो, उन लोगों के साथ कोई चर्चा नहीं किया। अब वो चर्चा नहीं करना उनका जो कारण था, उनको बिल पास करना था, संसद में विपक्ष भी नहीं, और उन्होंने बिल पास करके सीधे गाड़ी जो ड्राइवर थे उनके ऊपर थोप दिया। तो ड्राइवर और उन लोगों में मन में ऐसा बन गया कि हमारे ऊपर कुछ सरकार ने डाल दिया है, और वो भय के वातावरण में उन्होंने सोचा न समझा और वो चक्का जाम पे उतर गए। तो ये जो सरकार यदि विपक्ष के नेताओं के साथ चर्चा करती और ट्रांसपोर्ट के जो उनके एसोसिएशन है उनके साथ चर्चा करती, उनको समझाती कि और उनके बीच में से रास्ता लेकर आती कि दुर्घटनाएं इतनी ज़्यादा हो रही हैं, उसको रोकने के लिए सर्वसम्मति से कोई ऐसा उपाय निकले जिससे एक्सीडेंट कम हो, लोगों की मृत्यु कम हो। लेकिन सरकार ने विपक्ष को साथ में नहीं लिया, न ट्रांसपोर्ट वालों को लिया, न गाड़ी मालिक को, न उनके एसोसिएशन के किसी को भी नहीं लिया। तो उसके चलते एक अलग-अलग प्रकार के लोगों के दिमाग में बैठता गया कि सरकार हमारे ऊपर कुछ जिस प्रकार से किसानों के साथ हुआ था, किसानों से चर्चा नहीं किया और उनके ऊपर वो तीन काला बिल ले आए, तो किसानों ने कहा कि हमको ये बिल स्वीकार नहीं है। उसी प्रकार से सरकार ने इनसे भी कोई चर्चा नहीं किया और सीधे सीधे कानून ला के रख दिया। नोटबंदी लाए सरकार ने, वो भी विफल गई। फिर 2000 की नोट लिया, उन्होंने डाला, फिर वापस भी लेना पड़ा। लॉकडाउन किया तो उसका भी कोई फ़ायदा नहीं हुआ। फिर उन्होंने जब कोरोना आया तो बोले कि आरोग्य सेतु एप्लीकेशन डाउनलोड करो तो उस कोरोना नहीं आएगा, तो उससे भी किसी को लाभ नहीं मिला। तो सरकार बिना सोचे समझे जो जनता के मुद्दे हैं, जनता की समस्याएं हैं, जो जनता के लिए कानून बनाना है, जनता से न पूछकर अपने बंद कमरे में ऑफिस में बैठकर कौन बिल बनाता है, कौन समझाता है, कौन सुझाव देता है और सरकार उसके ऊपर चल जाती है बनाने के लिए। कहीं ऐसा तो नहीं कि उसके पीछे कोई और साजिश हो, सरकार की मंशा हो कि इसके चलते कुछ लोगों को और धीमे-धीमे लोगों को ऐसा भय का वातावरण बन जाएगा। तो उसके पीछे जो एक इंश्योरेंस की कंपनियां हैं, वो इंश्योरेंस की कंपनियां फिर अपनी एक नई पॉलिसी लेकर आ जाएंगी कि आपके साथ एक्सीडेंट होगा तो आपका ये बीमा है हमारा, ले लीजिए, तो आपको ये इतने रुपया मिल जाएगा, आपको देना नहीं पड़ेगा घर से।
जिस प्रकार से कोरोना में लोगों की जब बीमारी में 20 लाख 50 लाख खर्च हो रहा था तो कोरोना के नाम पे एक स्पेशल बीमा इन लोगों ने निकाल दिया, लोगों ने लिया भी। और कोरोना में बीमा जिस प्रकार से इंश्योरेंस कंपनियों ने बेचा, क्या उसी तरीके से फिर ये पिछले दरवाजे से इंश्योरेंस कंपनियां आना चाहती थी कि इनके ऊपर जिस प्रकार से दंड लगेगा तो वो पैसा तो दे नहीं सकते, पैसा दे नहीं सकते तो सबसे उनके दिमाग में यही आएगा तो क्या उपाय किया जाए। उपाय इंश्योरेंस का आता है। कहीं इंश्योरेंस के लिए तो नहीं ये सरकार ने कानून लाया गया। तो ये ड्राइवर जितने भी चालक है वो समझ नहीं पाए और सरकार उनको समझा नहीं पाई। सरकार यदि सबके साथ मिलकर बनाई होती तो आज ये परिस्थिति नहीं होती। अब उन्होंने कुछ टाइम के लिए रोका है कि अभी लागू नहीं करेंगे, लेकिन फिर सरकार उसको लागू करने की कोशिश करेगी। कानून ऐसा बनाया जाए, कड़क कानून बनाया जाए, दंड भी ज़्यादा हो और दोनों को नुकसान न हो। जो ड्राइवर गाड़ी चला रहा है उसको भी एक डर का माहौल में न उसको गाड़ी चलाना पड़े कि कल हमारे साथ क्या हो सकता है। वो भी निश्चिंत होकर चलाए, कानून के दायरे में चलाए और नियम ऐसा बनाए कि जो गाड़ियां चला रहे हैं कानून न तोड़े। कई बार ऐसा देखा जाता है कि बड़ी गाड़ियां जो है, ट्रक है, हैवी गाड़ी, सिक्स लेन की रोड है, एक तरफ तीन लाइन जाती है, दूसरे तरफ तीन लाइन है, तो ट्रक वाले तीनों लाइन में चलते हैं। उनको बल्कि किनारे चलने के लिए बोर्ड जगह जगह लिखे रहते हैं कि आप उसको बाएं तरफ ही चलाएंगे, बीच में कौन चलेगा, डिवाइडर के तरफ कौन चलेगा। नियम बनाया है जगह जगह सरकार ने कैमरे भी लगाए हैं कि ओवरस्पीड में कौन चलाता है, कौन गाड़ी बराबर नहीं चला रहा है, कोई रफ ड्राइविंग कर रहा है। और जो जो कानून तोड़ता है उसको कैमरे में कैच किया जाए, उसके ऊपर कार्रवाई किया जाए, उसके ऊपर अधिक से अधिक दंड लगाया जाए, ताकि अधिक कम से कम एक्सीडेंट हो पाए। लापरवाही करने वाले बहुत कम लोग होते हैं, लेकिन नतीजा भुगतने वाले ज़्यादा होते हैं। कुछ लोग गाड़ी बहुत ख़राब चलाते हैं, नशे में चलाते हैं, कानून का पालन नहीं करते, यातायात के नियमों का कोई उनके लिए लगता ही नहीं है कि वो कुछ उनके लिए बना है। वो किसी भी तरीके से चलाकर लोगों को दबा के मार देते हैं। और जो एक भूलवश होता है एक्सीडेंट, वो एक अलग है। तो सरकार को जो एक्सीडेंट रोकना है कि जो लापरवाही से गाड़ी चलाता है उसके ऊपर कड़क शिकंजा लगाए कि वो अपने नियम से चले, रोड पे जहाँ चलना हो वहीं पर चले, रॉन्ग साइड में न चले। उसको जो जो सिग्नल सरकार ने दिया हुआ है, रेड लाइट का उपयोग करे, उसके हिसाब से यदि पालन करें तो एक्सीडेंट बहुत कम होएंगे और लोगों की मृत्यु दर भी घट जाएगी। तो देखते हैं आने वाले समय में क्या होता है। जय हिंद, जय भारत।